हाँ जी स्टूडेंट, आज आपकी ट्वेल्थ की सेकंड क्लास, और इस सेकंड क्लास के अंदर हमने लास्ट क्लास में कुछ थ्योरी का पोर्शन कवर किया था। और थ्योरी में क्या देखा था हमने कि पार्टनरशिप की डेफिनेशन क्या है, मैक्सिमम पार्टनर कितने हो सकते हैं, तो जब दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलके प्रॉफिट को बांटने के लिए कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो उसे सिंपल पार्टनरशिप कहा जाता है। मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टनरशिप की अगर मैं बात करूं तो कितने थे, 50, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो 100 कर सकता है। इसके बाद पार्टनरशिप डीड ओरल भी हो सकता है और रिटर्न भी हो सकता है। अगर पार्टनरशिप डीड के अंदर अगर साइलेंट हो तो हमें दो चीज़ों का ध्यान रखना होता है कि एक हमारा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल 6% होगा और दूसरा हमारा पार्ट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कौन से, sorry interest on partners loan कितने होंगे 6%, और दूसरा होगा प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इक्वल। ये सारे टॉपिक हमने लास्ट क्लास में देखे थे। इसके बाद हमने देखा था डीड नहीं है तो कोई एक पार्टनर भी अगर एग्री नहीं करता उसको काम को करने के लिए तो कोई भी पार्टनर काम नहीं कर सकता, भले ही उसने कैपिटल ज्यादा लगाया तो प्रॉफिट ज्यादा नहीं ले सकता, अगर वो काम ज्यादा करता है तो सैलरी नहीं ले सकता, जब तक सारे पार्टनर्स एग्री नहीं होंगे तब तक नहीं किया जा सकता। ठीक है, अब इसके अंदर हम कितने टॉपिक सीखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। देखो, एक तो प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन, एक गारंटी, एक मैनेजर बिकम पार्टनर, एक पास्ट एडजस्टमेंट, ये टॉपिक है मेनली। पार्टनर्स कैपिटल भी है, लेकिन मैं हम इसे धीरे धीरे सीखेंगे। तो सबसे पहले हमारा जो आज का एजेंडा रहेगा वो रहेगा ये सेकंड क्लास में। तो पी एंड एल अप्रोप्रिएशन को समझने से पहले ये क्या है हमारा, पहले उसको भी समझेंगे हम। पी एंड एल अप्रोप्रिएशन, इसमें किन किन बातों को समझेंगे हम। इसके अंदर नंबर 1, हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैसे निकाला जाता है वो सीखेंगे। नंबर 2, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कैसे निकाला जाता है वो सीखेंगे। नंबर 3, नेट प्रॉफिट कैसे, कौन से वाला नेट प्रॉफिट लिया जाएगा हमारा वो सीखेंगे। नंबर 4, आपका मैनेजर का पार्टनर का कमीशन सीखेंगे, पार्टनर का कमीशन कैसे निकाला जाएगा, ठीक है। और नंबर 5, और क्या सीखेंगे इसके अंदर, और कमीशन के साथ साथ हम सीखेंगे सपोज करो जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व, ये 5 पॉइंट इसके अंदर कंसेप्ट आएगा और इसी पांचों पॉइंट को हम सीखेंगे इसमें, तो चिंता करने वाली बात नहीं है। पहले हम तो इसका मतलब समझेंगे, फिर धीरे धीरे एक एक करके पार्ट बाय पार्ट समझते जाएंगे हम। चलिए सबसे पहले देखते हैं पी एंड एल अप्रोप्रिएशन क्या होता है। आपको थोड़ा सा मैं रिमाइंड कराना चाहता हूं इलेवेंथ क्लास, इलेवेंथ क्लास, इलेवेंथ क्लास की अगर मैं बात करूं तो आपको अच्छे से याद होगा, वहां पे आपने फाइनल अकाउंट किया था।
ठीक है, फाइनल अकाउंट आपने डेफिनेटली किया था। अब फाइनल अकाउंट के अंदर आ, क्या था, हमारा प्रॉफिट को फाइंड करना था। तो हम पहले के कौन सा अकाउंट बनाते थे, बस मैं आपको रिमाइंड करवा रहा हूं। पहले जो हम अकाउंट बनाते थे, याद करो, हम पहले अकाउंट बनाते थे trading, trading and profit and loss account. Just एक फॉर्मेट रिमाइंड करना है आपने। उसके बाद एक और आप प्रिपेयर करते थे, आ, क्या बनाते थे, इसके बाद आप बनाते थे बैलेंस शीट, है ना, याद है आपको। इसके बाद बनाते थे आप balance sheet, balance sheet, balance sheet, ठीक है। और आप ध्यान से देखोगे ना अगर इलेवेंथ में, तो वो हमारा सोल प्रोपराइटर था, सोल प्रोपराइटर यानी वहां पे दो पार्टनर का डिस्कशन नहीं था, वहां पे था कि मिस्टर राम है, उसने अपना बिजनेस स्टार्ट किया सो एंड सो, और ये सारे खर्चे हैं उसके और ये सारे इनकम है। वहां पे ये नहीं था कि आपका राम और मोहन का बिजनेस है वो, तो वहां सिंपल एक सिंगल था। तो इसलिए जो यहाँ पे नेट प्रॉफिट निकलता था, मान लेते हैं दस हजार निकला, तो अगर एक मिस्टर राम ने बिजनेस स्टार्ट किया, तो आप मुझे बताना, अगर राम ने बिजनेस स्टार्ट किया, अकेले राम है, तो क्या इस एक दस हजार रुपए को बांटने के लिए कोई लड़ाई झगड़ा है यहाँ पे? ये किसका होगा दस हजार? अगर राम का बिजनेस है तो ये दस हजार किसका होगा? सिंपल सा जवाब है सर, ये राम का ही होगा। तो जो बैलेंस शीट में कैपिटल होगा वो कैपिटल किसका होगा बताओ? अगर राम ने बिजनेस स्टार्ट किया, बोलो आपने, अगर राम ने बिजनेस स्टार्ट किया तो जो प्रॉफिट कमाया जाएगा वो प्रॉफिट किसका होगा आपका? वो प्रॉफिट होगा सारा का सारा राम का। और बिजनेस में कैपिटल कौन लगाएगा? उसमें कैपिटल भी कौन लगाएगा? हमारा राम ही लगाएगा, ठीक है ना। तो मैं अगर आपसे पूछूं कि हाँ जी स्टूडेंट, आज आपकी ट्वेल्थ की सेकंड क्लास, और इस सेकंड क्लास के अंदर हमने लास्ट क्लास में कुछ थ्योरी का पोर्शन कवर किया था। और थ्योरी में क्या देखा था हमने कि पार्टनरशिप की डेफिनेशन क्या है, मैक्सिमम पार्टनर कितने हो सकते हैं। तो जब दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलके प्रॉफिट को बांटने के लिए कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो उसे सिंपल पार्टनरशिप कहा जाता है। मैक्सिमम नंबर ऑफ पार्टनरशिप की अगर मैं बात करूं तो कितने थे, पचास, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट चाहे तो हंड्रेड कर सकता है। इसके बाद पार्टनरशिप डीड ओरल भी हो सकता है और रिटर्न भी हो सकता है। अगर पार्टनरशिप डीड के अंदर अगर साइलेंट हो तो हमें दो चीज़ों का ध्यान रखना होता है कि एक हमारा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल सिक्स परसेंट होगा और दूसरा हमारा पार्ट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कौन से, sorry interest on partners loan कितने होंगे, सिक्स परसेंट, और दूसरा होगा प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इक्वल। ये सारे टॉपिक हमने लास्ट क्लास में देखे थे। इसके बाद हमने देखा था डीड नहीं है तो कोई एक पार्टनर भी अगर एग्री नहीं करता उसको काम को करने के लिए तो कोई भी पार्टनर काम नहीं कर सकता, भले ही उसने कैपिटल ज्यादा लगाया तो प्रॉफिट ज्यादा नहीं ले सकता।
अगर वो काम ज्यादा करता है तो सैलरी नहीं ले सकता, जब तक सारे पार्टनर्स एग्री नहीं होंगे तब तक नहीं किया जा सकता, ठीक है। अब इसके अंदर हम कितने टॉपिक सीखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। देखो, एक तो प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन, एक गारंटी, एक मैनेजर बिकम पार्टनर, एक पास्ट एडजस्टमेंट, ये टॉपिक है मेनली। पार्टनर्स कैपिटल भी है, लेकिन मैं हम इसे धीरे धीरे सीखेंगे। तो सबसे पहले हमारा जो आज का एजेंडा रहेगा वो रहेगा ये सेकंड क्लास में। तो पी एंड एल अप्रोप्रिएशन को समझने से पहले ये क्या है हमारा, पहले उसको भी समझेंगे हम। पी एंड एल अप्रोप्रिएशन, इसमें किन किन बातों को समझेंगे हम। इसके अंदर नंबर वन, हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैसे निकाला जाता है वो सीखेंगे। नंबर दो, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कैसे निकाला जाता है वो सीखेंगे। नंबर थ्री, नेट प्रॉफिट कैसे, कौन से वाला नेट प्रॉफिट लिया जाएगा हमारा वो सीखेंगे। नंबर फोर, आपका मैनेजर का पार्टनर का कमीशन सीखेंगे, पार्टनर का कमीशन कैसे निकाला जाएगा, ठीक है। और नंबर पांच, और क्या सीखेंगे इसके अंदर, और कमीशन के साथ साथ हम सीखेंगे सपोज करो जनरल रिजर्व, जनरल रिजर्व। ये पांच पॉइंट इसके अंदर कंसेप्ट आएगा और इसी पांचों पॉइंट को हम सीखेंगे इसमें, तो चिंता करने वाली बात नहीं है। पहले हम तो इसका मतलब समझेंगे, फिर धीरे धीरे एक एक करके पार्ट बाई पार्ट समझते जाएंगे हम। चलिए सबसे पहले देखते हैं पी एंड एल अप्रोप्रिएशन क्या होता है। आपको थोड़ा सा मैं रिमाइंड कराना चाहता हूं इलेवेंथ क्लास, इलेवेंथ क्लास, इलेवेंथ क्लास की अगर मैं बात करूं तो आपको अच्छे से याद होगा वहां पे आपने फाइनल अकाउंट किया था, ठीक है। फाइनल अकाउंट आपने डेफिनेटली किया था। अब फाइनल अकाउंट के अंदर आ, क्या था हमारा, प्रॉफिट को फाइंड करना था। तो हम पहले के कौन सा अकाउंट बनाते थे, बस मैं आपको रिमाइंड करवा रहा हूं। पहले जो हम अकाउंट बनाते थे, याद करो, हम पहले अकाउंट बनाते थे trading, trading and profit and loss account. Just एक फॉर्मेट रिमाइंड करना है आपने। उसके बाद एक और आप प्रिपेयर करते थे, आ, क्या बनाते थे, इसके बाद आप बनाते थे बैलेंस शीट, है ना, याद है आपको। इसके बाद बनाते थे आप balance sheet, balance sheet, balance sheet, ठीक है। और आप ध्यान से देखोगे ना अगर इलेवेंथ में, तो वो हमारा सोल प्रोपराइटर था, सोल प्रोपराइटर यानी वहां पे दो पार्टनर का डिस्कशन नहीं था, वहां पे था कि मिस्टर राम है उसने अपना बिजनेस स्टार्ट किया सो एंड सो, और ये सारे खर्चे हैं उसके और ये सारे इनकम है। वहां पे ये नहीं था कि आपका राम और मोहन का बिजनेस है वो, तो वहां सिंपल एक सिंगल था। तो इसलिए जो यहाँ पे नेट प्रॉफिट निकलता था, मान लेते हैं दस हजार निकला, तो अगर एक मिस्टर राम ने बिजनेस स्टार्ट किया तो आप मुझे बताना, अगर राम ने मिस्टर बिजनेस स्टार्ट किया, अकेले राम है, तो क्या इस एक दस हजार रुपए को बांटने के लिए कोई लड़ाई झगड़ा है यहाँ पे? ये किसका होगा दस हजार? अगर राम का बिजनेस है तो ये दस हजार किसका होगा? सिंपल सा जवाब है सर, ये राम का ही होगा। तो जो बैलेंस शीट में कैपिटल होगा वो कैपिटल किसका होगा बताओ? अगर राम ने बिजनेस स्टार्ट किया, बोलो आपने, अगर राम ने बिजनेस स्टार्ट किया तो जो प्रॉफिट कमाया जाएगा वो प्रॉफिट किसका होगा आपका? वो प्रॉफिट होगा सारा का सारा राम का। और बिजनेस में कैपिटल कौन लगाएगा? उसमें कैपिटल भी कौन लगाएगा? हमारा राम ही लगाएगा, ठीक है ना। तो मैं अगर आपसे पूछूं कि मैं आपसे पूछूं कि अगर मोहन का बिजनेस होता और वो दस हजार रुपए कमाता तो बताओ इस दस हजार रुपए पे हक किसका होता? सिंपल सी बात है कि मोहन अगर बिजनेस कमाएगा तो मोहन का होता। आप एक बिजनेस करते हो तो पूंजी कौन लगाएगा, कैपिटल कौन लगाएगा? आप लगाओगे, और उस बिजनेस से जो प्रॉफिट होगा वो किसका होगा? आपका होगा। चलो अब बताना मुझे, राम और मोहन दोनों ने बिजनेस स्टार्ट किया, अब बताओ पूंजी कौन लगाएगा? राम और मोहन ने बिजनेस स्टार्ट किया तो पूंजी कौन लगाएगा? दोनों ही लगाएंगे। आप और आपके दोस्त मिलकर कोई बिजनेस स्टार्ट करने की प्लानिंग कर रहे हो तो पैसा कौन लगाएगा? दोनों लगाओगे। अब जो उससे प्रॉफिट जनरेट होगा तो उस प्रॉफिट को कोई अकेले लेगा या दोनों लेगा? दोनों लेगा। तो इसलिए ये वाला प्रॉफिट पहले इलेवेंथ क्लास में बांटने के लिए कोई लड़ाई झगड़ा नहीं था, ये प्रॉफिट डायरेक्ट ही एक पर्सन को कैपिटल में ऐड हो जाता था। चूंकि अब हमारे दो पार्टनर होंगे, जैसे कि मान लो राम मोहन, राम मोहन सोहन, दो से ज्यादा भी हो सकता है, तो ये वाला प्रॉफिट हम डायरेक्टली राम को या मोहन को नहीं दे सकते। तो इस वाले प्रॉफिट को बांटने के लिए भी हमें एक कैलकुलेशन करना पड़ेगा। इसका मतलब आप और आपके दोस्त कोई बिजनेस करेंगे तो ये अकाउंट तो बनाना ही पड़ेगा, और इस प्रॉफिट को बांटने के लिए भी एक अलग से अकाउंट बनाओगे। बिल्कुल सही, इस प्रॉफिट को बांटने के लिए भी एक अलग से अकाउंट बनाओगे। और क्यों बांटने के लिए? तो आपको याद होगा एप्रोप्रिएशन का वर्ड का मतलब होता है बांटना। तो इस प्रॉफिट को बांटने के लिए एक अलग कैलकुलेशन करोगे तो किसी ना किसी अकाउंट में करना है, तो कौन से में करोगे? नेट प्रॉफिट को बांटने के लिए यानी अप्रोप्रिएट करने के लिए, तो हमारा बनेगा प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन। इसका मतलब एक अकाउंट और बनाना पड़ेगा हमें ट्वेल्थ में आने के बाद। और इनफैक्ट आप डरो मत, आपको ये दोनों अकाउंट नहीं बनाना, ये पूरा सॉल्व करके एग्जामिनर ने दे रखा होगा आपको सिर्फ, क्योंकि ये दोनों तो पहले ही सिखा चुके हैं तो अब थोड़ी ना सिखाएंगे। अब आपको सिखाया जाएगा प्रॉफिट and loss appropriation account, profit and loss appropriation. तो ये वाला प्रॉफिट किसमें बटेगा? ये प्रॉफिट बटेगा राम में और मोहन में। इसको बांटने के लिए सबसे पहले हम नेट प्रॉफिट बाय में रखेंगे। नेट प्रॉफिट मान लो दस हजार, और इन दोनों का रेशियो इक्वल है तो किस किस में बटेगा? राम में बटेगा और मोहन में बटेगा। और कितना प्रॉफिट बटेगा बताओ? दस हजार, दस हजार बराबर है रेशियो, तो कितने कितने बटेंगे? पांच इसके हिस्से में और पांच इसके हिस्से में। यही तो है हमारा पी एंड एल अप्रोप्रिएशन। यानी पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में क्या सीखेंगे कि जो फाइनल अकाउंट से प्रॉफिट निकल के जाता है उसके लिए हमें एक कैलकुलेशन करना पड़ता है प्रॉफिट एंड लॉस से, ताकि दोनों पार्टनर के बीच में बांट दिया जाए, और उसे हम बोलते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन। लेकिन ध्यान देने वाली बात क्या है, अगर कोई खर्चा सपोज करो यहां का, अगर मान लो यहां पे मैं सैलरी लिखना भूल जाऊं तो ये प्रॉफिट गलत होगा। अगर मुझे यहां पे सैलरी दो हजार रुपए लिखना था लेकिन नहीं लिखा तो ये प्रॉफिट तो आठ होना चाहिए। अगर मेरा सेल्स यहाँ पे दस हजार है तो ये प्रॉफिट मेरा आठ होना चाहिए, लेकिन मैं इस सैलरी को लिखना भूल गया तो बट ऑब्वियस है कि ये प्रॉफिट भी गलत है। तो क्या इस प्रॉफिट को यहाँ पे ले जाके बांटेंगे तो ये प्रॉफिट सही होगा या गलत होगा? सर आंसर इज यस कि ये भी गलत होगा। तो कई बार एग्जामिनर आपके साथ चालाकी क्या दिखाएगा, यहाँ के प्रॉफिट को गलत बताएगा। तो जब आप यहां से प्रॉफिट को उठा के यहां पे रखेंगे तो पहले आपको प्रॉफिट माइनस प्लस करके ठीक करके रखना है तब। और क्या रखना है याद, इसके अंदर कभी पार्टनर के खर्चे को नहीं दिखाते। पार्टनर के खर्चे क्यों नहीं दिखाते, ये तो सिंपल बना है। तो पार्टनर के खर्चे कहां दिखाए जाएंगे? प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन के अंदर। सिंपल बात याद रखना है। मैं सिंपल सा क्वेश्चन पूछता हूं कि पार्टनर के खर्चे कौन से हैं कौन से नहीं है। राम को कमीशन देंगे, क्या बिजनेस का खर्चा है या पार्टनर का? बिजनेस का तो है, लेकिन ये पार्टनर को मिलेगा या किसी और को मिलेगा? सर पार्टनर को मिलेगा, तो इसका यहां दिखाएंगे। मैंने बोला यहां पे कि वर्कर को वेजेस दिया, क्या पार्टनर को मिलेगा? नहीं, तो यहां आएगा पी एंड एल में। मैंने बोला मोहन को सैलरी देंगे तो क्या पार्टनर को मिलेगा? बिल्कुल, तो कहां आएगा? पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में। अब बताना इलेक्ट्रिसिटी बिल क्या पार्टनर को मिलेगा? नहीं, तो कहां जाएगा? पी एंड एल में। यानी जो पैसा पार्टनर के पॉकेट में जाने वाला है उस खर्चे को हम यहां ना दिखा के एक सेपरेट कैलकुलेशन अकाउंट बना रहे हैं ना, तो इसमें लिखेंगे हम। चलो अब मैं पूछता हूं कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मोहन को दिया जाएगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मोहन को दिया जाएगा, तो बताओ इसे पी एंड एल में लिखें या पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में लिखें? तो दिमाग लगाओ कि ये पार्टनर को दिया जा रहा है या किसी और को, तो पार्टनर को दिया जा रहा है तो यहां पे नहीं आएगा, कहां आएगा? पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में। एक एक्सेप्शन केस है, अगर इंटरेस्ट ऑन पार्टनर लोन हुआ तो वो पी एंड एल में आएगा। एक एक्सेप्शन केस है, एक्सेप्शन क्या? Interest on partner loan, Loan will be show in P and L account, profit and loss appropriation में नहीं आएगा। समझ में आई बात? फिर से मैं कुछ चीजें आपसे पूछता हूं, आप बताइए। <coughs> वाटर बिल बताइए पी एंड एल में जाएगा या पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में? वाटर बिल किसको दिया जाएगा? क्या पार्टनर को दिया जाएगा? नहीं, तो कहां जाएगा? पी एंड एल में। स्टेशनरी का खर्चा क्या पार्टनर को दिया जाएगा? नहीं दिया जाएगा, तो जाएगा पी एंड एल में। मैंने बोला कि इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, पार्टनर ने जो ड्राइंग किया उस पर इंटरेस्ट लिया है हमने, तो वो पार्टनर से रिलेटेड है, तो जाएगा पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में। कमीशन गिवन टू पार्टनर किसको दिया जा रहा है? पार्टनर को, तो सिंपल, तो सिंपल सा लॉजिक है, यहाँ पे उन खर्चों को रखना होता है जो कि पार्टनर को नहीं दिया जाता, उसके बाद जो प्रॉफिट होता है उसे यहाँ रखेंगे। अब एक आप मुझे लॉजिकली पॉइंट बताना, एक मैं सिंपल सा पॉइंट पूछना चाहता हूं, आप मुझे ध्यान से बताना, देखते हैं कौन जवाब देता है और इसका सही आंसर है या नहीं है। देखो, एक तो मैंने बनाया है यहाँ पी एंड एल, ठीक है, और इसमें से जो भी प्रॉफिट जनरेट होगा वो बांटेंगे किसमें? पार्टनर में, तो उसके लिए मैं कौन सा अकाउंट बना लूं? P and L appropriation, P and L appropriation, ये लो बना लिया मैंने पी एंड एल अप्रोप्रिएशन, सही है। मेरा यहां पे था सेल्स, सपोज करो दस हजार, ठीक है, सेल्स अगर मेरा यहां दस हजार है और मेरा यहां पे है वर्कर सैलरी, वर्कर का सैलरी दो हजार और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मैंने सपोज करो लिख दिया यहां दो हजार, नेट प्रॉफिट बताओ। आप ध्यान देना, मैं कुछ गलतियां करूंगा यहां पे, आपको पहचानना है। छह हजार मैंने बोला कि ये नेट प्रॉफिट यहां रख दो, ठीक है सर, बाय नेट प्रॉफिट छह हजार। अब बताओ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पार्टनर का खर्चा है तो यहां दिखाना चाहिए, हाँ सर दिखा दो, चलो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दो हजार। अब मुझे बताना प्रॉफिट कितना आया निकल के, चार हजार। तो मुझे सच सच बताओ, क्या इस इंटरेस्ट ऑन कैपिटल को दो बार नहीं दिखा दिया? क्या एक खर्चे को दो बार दिखाना अलाउड है हमें पी एंड एल में? नहीं दिखाना चाहिए। तो यही तो गलती है यहाँ पे, यहाँ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिखाया तो यहाँ क्यों दिखाया, जबकि मैंने आपको बता दिया सिंपल लैंग्वेज में कि पार्टनर के खर्चे पी एंड एल अप्रोप्रिएशन में जाने चाहिए, पी एंड एल में नहीं जाना चाहिए। तो बताओ गलत यहाँ पे लिखा है या यहाँ? सर गलत यहाँ लिखा, तो हमें इस इंटरेस्ट ऑन को हटाना पड़ेगा। अब हटाना का मतलब ये थोड़ी है कि हम यहाँ पे अपने हटा देंगे, आपको व्हाइट बोर्ड थोड़ी ना मिलेगा। तो आप क्या करोगे, इस प्रॉफिट को ठीक करोगे।
इस प्रॉफिट को ठीक करोगे। कैसे करोगे? इस 6000 को अगर मैं इसे हटा देता तो ये 8 होता, यानी 6000 में मुझे प्लस कर देना चाहिए 2000। अब मैं यहाँ पे दिखाऊंगा 8000। तो क्या ऑटोमेटिक बताओ ये प्रॉफिट ठीक हो गया? पिछला गलत हो गया वो चले गया, उसको छोड़ो। अब हम जो बना रहे हैं उसको ठीक करना है, क्योंकि हमारा मेन पॉइंट है पी एंड एल अप्रोप्रिएशन बनाना। क्या ठीक हो गया? अब हम आगे क्या करेंगे, प्रॉफिट करेंगे। समझ में आई बात? अच्छा, एक और सिंपल सा उदाहरण मैं देता हूं, आप मुझे उसका जवाब देना। मान लो कि मेरा <coughs> सैलरी, ये वर्कर का सैलरी है, पार्टनर का नहीं है, वर्कर का सैलरी 1000 रुपए मैंने लिख दिया और यहां पे मैंने लिखा 9900 रुपए और इस 9900 को यहां लिख दिया। अब बताइए क्या गलती है? मैंने बोला वर्कर की सैलरी 1000 है, जो मुझे यहाँ 1000 दिखाना चाहिए था, तो इसका मतलब ये प्रॉफिट भी गलत, इसको यहाँ ट्रांसफर करूंगा तो ये भी आगे गलत ही लेके जाएगा, तो यहीं पे ठीक कर दो। तो क्या होना चाहिए, 1000 होना चाहिए। तो हम यहाँ मिटा तो सकते ही नहीं, तो 9900 में 1000 माइनस करना था, जबकि 100 तो कर ही चुके हैं, तो और कितना माइनस करें, 900, और यहाँ पे लेके आ जाओ आप 9000। तो बड़ा ही सिंपल है। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल कैसे निकाला जाता है, इसके ऊपर भी हम अलग क्लास लेंगे, ड्राइंग सबके ऊपर अलग क्लास है। तो हम इसके आगे कंटिन्यू अब पी एंड एल अप्रोप्रिएशन को देखते हैं कि पी एंड एल अप्रोप्रिएशन कैसे बनाया जाता है, इसके अंदर क्या क्या आइटम होता है, क्या बाय में लिखेंगे, क्या टू में लिखेंगे। तो अगर मैं बोलता हूं ना कि बिजनेस का खर्चा, तो जो पी एंड एल के अंदर आता है। अगर मैं बोलूं पार्टनर का खर्चा, तो जो पार्टनर को मिलता है। पार्टनर के खर्चे सिर्फ और सिर्फ 3 ही है, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, पार्टनर का सैलरी और पार्टनर का कमीशन। और इनकम होता है एक बिजनेस से रिलेटेड, वो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग। बस आपको ये याद रखना है। हम धीरे धीरे करके, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, बुक के क्वेश्चंस भी करेंगे तो ये खत्म करेंगे, फिर उसके बाद नंबर 2 पे हो सकता है मैं मैनेजर पार्टनर करवाऊं, फिर नंबर 3 पे गारंटी ऑफ पार्टनर को डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं पी एंड एल अप्रोप्रिएशन। और पी एंड एल अप्रोप्रिएशन को कैसे बनाया जाए, नोटिंग प्रॉपर तरीके से करना है आपने और उसको अच्छे से समझना है। स्टार्ट करते हैं पी एंड एल अप्रोप्रिएशन।